हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और आज हम लोग बात करने वाले हैं IERT के बारे में। IERT का फुल फॉर्म है institute of engineering and rural technology. ये बेसिकली जो इंस्टीट्यूट है वो प्रयागराज, जिसे पहले इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था, वहाँ पर स्थित है। और थ्री वर्षीय अगर आप DIPLOMA करना चाहते हैं, जिसे हम लोग शार्ट भाषा में पॉलिटेक्निक भी बोलते हैं, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा ये संस्थान है। IERT का नाम जो लोग DIPLOMA करना चाह रहे होंगे या DIPLOMA ऑलरेडी कर चुके होंगे, उन्होंने कहीं ना कहीं अपने जो क्षेत्र में, उत्तर प्रदेश की बेसिकली बात करें तो IERT का नाम ज़रूर सुना होगा। ठीक है, तो इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो शुरू हो चुके हैं और मैंने भी IERT से DIPLOMA किया था, तो इसलिए सारी जानकारी मुझे इसके बारे में है। तो जो भी जानकारी मुझे है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। साथ ही साथ जो इसके नोटिफिकेशन है वहाँ से क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में बात करूँगा मैं इसके सिलेबस और तैयारी कैसे करें, अगर आप कमेंट करेंगे तो। तो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन तरह के कोर्स होते हैं IERT से। सिक्स सेमेस्टर थ्री ईयर का DIPLOMA, जिसे आप लोग पॉलिटेक्निक बोलते हैं, वो आप कर सकते हैं इंजीनियरिंग में, ठीक है। दूसरा है two year DIPLOMA, management DIPLOMA आप कर सकते हैं। और तीसरा है थ्री सेमेस्टर यानी कि हाफ ईयर का post DIPLOMA in computer application आप कर सकते हैं, ठीक है। देखिए अब सबसे पहली चीज़ कि इसके जो फॉर्म हैं दो तारीख से शुरू हो चुके हैं, दो अप्रैल से, और कब तक चलेंगे, इकतीस मई तक चलेंगे, ठीक है। यानी कि अप्रैल और मई पूरा इसके फॉर्म फिलअप किए जाएंगे और इसकी परीक्षाएं जो है इक्कीस जून से शुरू होंगी, यानी कि इकतीस तक फॉर्म, इक्कीस जून को आपकी परीक्षा। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो पूरा अप्रैल, मई और आधा जून, यानी कि लगभग लगभग ढाई महीने का समय आपके पास बचा हुआ है। चलिए अब चलते हैं इसके हम लोग नोटिफिकेशन की तरफ या ब्राउज इंफॉर्मेशन ब्राउज़र की तरफ, और जो वहाँ से महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। देखिए ये है इसका ब्राउज़र, जिसे आप नोटिफिकेशन भी बोल सकते हैं। सबसे पहले आप एग्जाम डेट देख लीजिए। देखिए IERT जो है प्रयागराज का एक संस्थान है, जहाँ से थ्री वर्षीय DIPLOMA, टू वर्षीय मैनेजमेंट DIPLOMA या डेढ़ वर्षीय आप पोस्ट जो क्वालिफिकेशन DIPLOMA आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो थ्री ईयर DIPLOMA का एग्जाम डेट है वो इक्कीस जून को आपका होना है। टू ईयर DIPLOMA और डेढ़ ईयर जो DIPLOMA है उसका तेईस जून को आपका एग्जाम होना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो है पॉइंट है course and eligibility for DIPLOMA courses. तो अगर आप three year six semester engineering DIPLOMA में अप्लाई करना चाहते हैं, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ब्रांच देख लेते हैं कौन कौन सी ब्रांच से आप थ्री ईयर का DIPLOMA कर सकते हैं। तो देखिए DIPLOMA इन प्लास्टिक टेक्नोलॉजी कर सकते हैं आप, ठीक है। DIPLOMA इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर सकते हैं, DIPLOMA इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग कर सकते हैं, DIPLOMA in instrumentation control engineering कर सकते हैं, सिविल से कर सकते हैं। और सिविल में तीन ट्रेड आप, तीन ब्रांचेज आपकी आ जाती हैं, सिविल, कंस्ट्रक्शन और पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग।
इसके बाद हम लोग मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल में आपकी power plant engineering, production engineering, automobile engineering, tool engineering, refrigeration and tubewell engineering. मैंने जो DIPLOMA किया था वो refrigeration and air conditioning engineering से किया था, क्योंकि जब हम लोग हम लोगों ने एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो उस समय सीटें काफ़ी कम होती थी, ठीक है। तो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जैसे मान लीजिए जिस समय मैंने एडमिशन लिया था उस समय टोटल अगर ब्रांचेस की मिला के बात करें थ्री ईयर DIPLOMA की तो 540 सीटें होती थी, तो एडमिशन लेना काफ़ी ज़्यादा टफ हो जाता था। तो मुझे सिविल नहीं मिल पाया, तो मैंने रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग से अपना जो DIPLOMA है वो कंप्लीट किया था। तो अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए IERT से जुड़ी हुई तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, साथ ही साथ आप मुझे पर्सनल मैसेज Instagram पर भी कर सकते हैं। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए प्रिपरेशन को लेकर तो भी आप कमेंट करके बताइएगा, तो मैं आगे वीडियोज़ लाने का प्रयास करूँगा कि मैंने कैसे प्रिपरेशन की, कैसे आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर थ्री ईयर DIPLOMA अगर आपके पास है, थ्री ईयर DIPLOMA में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो साइंस एंड मैथ सब्जेक्ट के साथ आपका टेंथ पास होना चाहिए, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से, या फिर आप सीबीएसई या आईसीएसई बोर्ड से भी पास आउट हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। बेसिकली यूपी के छात्रों के लिए ही यहाँ पर ये संस्थान है, तो यूपी के छात्र यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर other state, there is no separate quota for candidate of other state, however they will be given admission in case of non-availability of student from UP as per provision let down of UP government. अगर यूपी के गवर्नमेंट से सीटें, यूपी के छात्रों से सीटें बचती हैं तो अदर स्टेट को यहाँ पर एडमिशन दिया जा सकता है, लेकिन ऐसा है नहीं भाई, क्योंकि सीटें ऑलरेडी फुल हो जाती हैं, क्योंकि बारह तेरह सौ सीट है तो, तो फुल हो ही जाएगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर प्रवेश परीक्षा के माध्यम से आपका आवेदन जो है सिलेक्शन होता है, मेरिट लिस्ट बनती है और उसी आधार पर आपका सिलेक्शन यहाँ पे किया जाता है। अब हम लोग बात करें मैनेजमेंट वालों की, तो मैनेजमेंट वालों का देखिए through entrance exam followed by interview, यानी कि टू ईयर और जो हाफ ईयर है उनका एंट्रेंस एग्जाम भी होता है और इंटरव्यू के थ्रू भी उनका सिलेक्शन जो है किया जाता है। तो इसके लिए आपका टेन प्लस टू होना चाहिए, दो ईयर का अगर आप DIPLOMA करना चाहते हैं तो टेन प्लस टू होना चाहिए, English and Hindi high school और इंटरमीडिएट लेवल आपका होना चाहिए। इसी तरीके से अगर DIPLOMA डेढ़ ईयर का आप करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है, DIPLOMA in any branch of engineering या टेक्नोलॉजी और graduate in any discipline with physics. तो अगर आप डेढ़ वर्षीय मैनेजमेंट ये जो DIPLOMA है ये करना चाहते हैं तो आप जो है आपका किसी ब्रांच से DIPLOMA होना चाहिए, तब आप डेढ़ वर्षीय DIPLOMA जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इसके अगले पेज की तरफ।
देखिए अब हम लोग अगर एडमिशन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पर देखिए आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है। देखिए जिस अगर मान लीजिए टू वर्षीय आप DIPLOMA या डेढ़ वर्षीय DIPLOMA में अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे इंटरव्यू होगा, तीन सौ नंबर का आपका रिटर्न होगा और सौ नंबर का इंटरव्यू होगा। लेकिन, लेकिन ध्यान रखिएगा जो थ्री वर्षीय DIPLOMA है उसमें किसी तरह का इंटरव्यू नहीं है, सिर्फ रिटर्न एग्जाम आप पास करें, अच्छे मार्क्स लाएं और आपका एडमिशन IERT में हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर every question booklet with have seventy five choice objective type question with four option of answer of every question. पचहत्तर प्रश्न आपके टोटल रहेंगे और एक प्रश्न का जो अंक रहेगा वो चार अंक रहेगा, यानी कि एक सही उत्तर अगर आप करते हैं तो आपको चार अंक दिया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप गलत एक उत्तर करते हैं तो आप माइनस वन आपका कट हो जाएगा, यानी कि वन बाई फोर की यहाँ पर माइनस मार्किंग रहने वाली है। ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। तो इसी हिसाब से आपको अपनी तैयारी जो है करनी पड़ेगी। अब देखिए अलॉटमेंट ऑफ ब्रांच, देखिए ब्रांच का अलॉटमेंट कैसे किया जाता है, मेरिट लिस्ट जारी होगी और उसके आधार पर आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पे क्या लिखा है उसको मैं नहीं पढ़ता हूँ, अपने शब्दों में आपको समझा देता हूँ। काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। मान लीजिए जैसे आप वन रैंक से दो सौ पचास रैंक के बीच हैं तो फर्स्ट डे की काउंसलिंग में आपको बुलाया जाएगा और आपके पास मौका रहेगा कि आप कोई भी ब्रांच अपनी इच्छा के अनुसार या जो ब्रांच आपको पसंद है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको सिविल पसंद है और आपका पहले ही दिन काउंसलिंग में आपकी रैंक अच्छी है तो आप सिविल ले सकते हैं, आप मैकेनिकल लेना चाहें तो मैकेनिकल ले सकते हैं। इसी तरह जब सेकंड डे की काउंसलिंग होगी तो दो सौ पचास रैंक से पाँच सौ रैंक के बच्चों को बुलाया जाएगा, तो जो सीटें बची रहेंगी उसको फिल किया जाएगा। तो इसी तरीके से सीटों को जो है फिल किया जाता है और रिजर्वेशन जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है उसके हिसाब से यहाँ पर S C, S T, O B C और जो फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं उनका रिजर्वेशन यहाँ पर लागू होता है। ये फीस की बात करें तो counselling fees and course fees prescribed by UP government and institute to be deposited at the time of counselling through separate bank draft. तो जब आपकी काउंसलिंग आपका सिलेक्शन हो जाएगा, काउंसलिंग के समय आप फीस जमा करने जाएंगे तो उस समय आपको फीस जमा करना होगा। अगर आप कहेंगे कि फीस कितनी लगती है तो उसका सेपरेट वीडियो मैं आपको चैनल पर बना दूंगा। ठीक है, अब देखिए काउंसलिंग के समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे ये चीज़ें आपको यहाँ पे जो है बताई गई हैं। ये एडमिट कार्ड जो आपको मिला रहेगा वो लगेगा, हाई स्कूल सर्टिफिकेट, ठीक है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के three set, original character certificate, all those original certificate in required for eligibility courses, ठीक है। Normal S C S T P, S C S T P H E W S हैं तो वो आपके सर्टिफिकेट लगेंगे, कोई यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद देखिए आप ट्वेल्व कॉपीज आप फोटोग्राफ लगेगी, ठीक है। इसके बाद इनकम सर्टिफिकेट आपका लगेगा, मेडिकल सर्टिफिकेट लगेगा, डोमिसाइल सर्टिफिकेट यूपी का लगेगा, ठीक है। और इसी तरीके से टीसी जो है उसका आपका लगेगा। अगर किसी कारण में बीच में आपका गैप है तो एफिडेविट जो लगेगा, गैप एफिडेविट लगेगा। ये सारी चीज़ें जो है आपकी लगेंगी, ठीक है। अब आइए चलिए हम आगे बढ़ते हैं, जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उसको हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर।
ठीक है, सिलेबस हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे अगर आप हमें कमेंट करेंगे तो। ठीक है, ये सिलेबस है पूरा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपसे यहाँ से पूछा जाता है। ये देखिए सैम्पल क्वेश्चन है, इस तरह के प्रश्न आपसे जो यहाँ एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये था छोटा सा वीडियो। वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बेसिकली थ्री ईयर DIPLOMA की ज़्यादा डिमांड होती है, पॉलिटेक्निक जिसे हम लोग शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, तो उसमें आप अगर शॉर्ट फॉर्म में समझ लीजिए क्या क्या एलिजिबिलिटी है, टेंथ पास हैं, अप्लाई कर सकते हैं आसानी से। मिनिमम एज लिमिट आपकी ये बता दे रहा हूँ चौदह वर्ष होनी चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट कोई नहीं रखी गई है, मिनिमम एज लिमिट चौदह वर्ष रखी गई है। चौदह वर्ष अगर आप कम है तो नहीं अप्लाई कर सकते, चौदह वर्ष से अधिक होना चाहिए। और मैक्सिमम एज लिमिट कोई यहाँ पे नहीं रखी है। अगर आप पच्चीस साल तीस साल के भी हैं तो आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको खुद ये सोचना होगा कि तीस साल की एज में अगर आप DIPLOMA करते हैं तो आप उसके बाद क्या करेंगे। ठीक है, तो बाकी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही साथ एक व्लॉग चैनल है हमारा, व्लॉग चैनल, उसका, उस पर मैंने IERT का एक व्लॉग भी बनाया हुआ है, तो जहाँ पर आपको IERT के अंदर के कुछ दृश्य देखने को मिलेंगे, तो आप जाके देख सकते हैं उस वीडियो को अगर आप IERT में एडमिशन लेना चाहते हैं तो। ऐसी जानकारी चैनल पर आपको मिलती रहेगी। चैनल में सब्सक्राइब किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।